अभी से इतना जोर दिखाओगे तो मेरा बाशर पुरा होता होता ठख जाओगे मैं माता और बेनों को विशेश परणाम कर रहा हूँ वाज और जुस्से में दिख रही है भारत माता की भारत माता की भारत माता की भाया आपका प्यार आपके आशिरवाद आपके उत्सा सब कुछ मुझे पहुँच गया अब मैं अपने बात पहुचाओं आज राम भक्त हनमान जी की जैनती का पवित्र दीन है पूरे देश को हनमान जीनती की बहुत बहुत शुब कामना है मेरे साथ बोलिए बजरंग बली की बजरंग बली की बजरंग बली की और मैं आप सब का भी अभारी हूँ कि आज आपने मुझे गदा दे करके बजरंग बली की जै करने का आउसर दे दिया महावीर बीरों के बीर बजरंग बली की जैनती पर मेरा सवभाग्य है कि मुझे शुर्वीरों की धरती सवाई माधु बुराने का मौका मिला है चुनाओ के दिन है एक दिन में दो दो तिन तिन स्टेट में जाना होता है और इसलिए सफा के समय से भी पहले यहां सफा के समय मैंने दे दिया था और मैं देख रहा हूँ वहां से हुझूम का हुझूम अभी आही रहा है पूरा जुलूस भा से आ रहा है मुझे लगता है मुझे लगता है कि मेरी जबाब पूरी होने के बाद भी लोग आते रहेंगे तो जो अभी पहुंच नहीं पाए है रास्ते में दिख रहे हैं मैं उनकी शमा मांगता हूँ क्योंकि मुझे तो इंतजार नहीं कर सकता है आगे चलना पड़ेगा लेकिन यह मैं जो उत्सा देख रहा हूँ उसमें एक मजबूत भारत के लिए आशिरवाद है इसलिए हर तरफ यही गुझ है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों हमारे राजस्तान ने सदियों से सीमा पर खड़े मजबूत प्रहरी की तरफ देश की रक्षा की है राजस्तान ये बखुबी जानता है कि सुरक्षित राष्ट और स्थाई सरकार ये कितनी जरूरी होती है इसलिए चाहे दो हजार चौदा हो या दो हजार उन्नीस हो राजस्तान ने एक जूठ होकर देश में भाजपा की ताकतवर सरकार बनाने के लिए अपना आसिरवाद दिया था आपने पचीस की पति सीटें भाजपा को जीत करके जोली बर दी थी एक जुठता ही एक ता ही राजस्तान की सबसे बड़ी पूझी है याद रखिएगा जब जब हम बटे हैं तब तब देश के दुश्मनों ने फाइदा उठाया है अब भी राजस्तान को बाटने की यहां के लोगों को बाटने की पूरी कोशिस हो रही है इससे राजस्तान को साउधान रहने की जरुवत है साथियों एक स्थीर और इमांदार सरकार देश के विकास के लिए क्या कुछ कर सकती है यह पिछले दस वरसों में सबने देखा है भारत आज दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती हुई बड़ी अर्थ वबस्ता है पिछले दस साल में पचीस करोर लोग गरीबी से बाहार निकले है यह बहुत बड़ा काम हुआ है इतना बड़ा काम कैसे संबभ हुआ कैसे हुआ यह इतना बड़ा काम कैसे संबभ हुआ देश को सबसे मजबुत स्थिती में किसने पहुचाया किसने पहुचाया माताए भेने बताए किसने पहुचाया यह आपकी उदारता है आपका प्रेव है आपके आशिरवाद है कि आप सारी क्रेडिट मोदी को दे रहे हैं लेकिन सच्चा यह है कि यह जो कुछ भी हुआ है न वो आपके एक भूट की ताकत के कारण हुआ है आपके कारण हुआ है जो पचीस करोर लोग गरीबी से बहार दिकले हैं न वो जो पुन्य है उस पुन्य के हकदार आप है जिस गरीब को पक का घर मिला है उसका जो पुन्य है उस पुन्य के हकदार आप है जिस गरीब को मुप्त राशन मिला है जिस गरीब का चूला जलता रहा है उसके कारण जो पुन्य मिला है वो पुन्य के हकदार आप है आपका वोट है साथियों 2014 में आपने मोदी को दिल्ली में सेवा का आउसर दिया तो देश ने वो फैसले लिये जिसकी किसी ने कलपना भी नहीं की थी लेकिन अब सोचिये अगर कॉंग्रेस 2014 के बाद भी और आज भी अगर दिल्ली में कॉंग्रेस की सरकार होती तो क्या क्या हुआ होता कॉंग्रेस होती तो जम्मू कश्मीर में आज भी हमारी सेनाओं पर पत्थर चल रहे होते चलते के नहीं चलते कॉंग्रेस होती तो सीमा पार से आकर दुश्वन आज भी हमारे जवानों के सीर काट कर ले जाते कॉंग्रेस सरकार कुछ न करती कॉंग्रेस होती तो ना हमारे फोजियों को वन रैंग वन पैंशन लागू होती और ना ही हमारे पुर्व सैनिकों को एक लाग करोड रुपिया मिलते कॉंग्रेस होती तो देश में आए दिन देश के कौने कौने में सीरियल ब्लास्ट बम धमा के होते ही रहते निर्दोस लोग मरते ही रहते कॉंग्रेस ले तो राजस्थान में जो सीरियल ब्लास्ट हुए थे बम धमा के हुए थे उन दोसियों को बचाने का गोर पाप भी किया है कॉंग्रेस होती तो कोरोना के समय ना किसी को मुप्त राशन मिलता और ना ही किसी को मुप्त वैक्शिन मिलती कॉंग्रेस होती तो देश में महंगाई से हाहा कार मचा होता कॉंग्रेस पार्टी देश की मुसिबत में अपने लिए ब्रस्टा चार के नए मौके तलास थी और राजत्तान के मेरे भाई और बेहनों आप लोग तो कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस के पंजे से मुक्त हुए है कॉंग्रेस पार्टी ने सत्ता में रहते हुए जो जख्म दिये वो राजस्थान के लोग कभी भी भूल नहीं सकते कॉंग्रेस ने महिला और परत्याचार के मामले में राजस्थान को नंबर एक बना दिया था और दुर्भाग के देखिए कॉंग्रेस के लोग बिदान सबा में बे शर्मी के साथ कहते थे कि ये तो राजस्थान की पहचान है अरे डूब मरो डूब भरो ये शोबा नहीं देता है ये शोबा नहीं देता है आपको टॉंक में कीन असामाजिक तत्व के कारण यहां की इंडुस्ट्री बंद हो गई ये भी आप जानते है लेकिन आपने हमारे बजनलाल जी को सेवा करने का मोका दिया है और जब से बजनलाल जी और उनकी टीम काम पे लगी है माफिया अपरादी राजस्थान छोड़कर भागने पर मजबूर है पेपर लिग माफिया भी बजनलाल जी का कानुड़े डंडा चलने के बाद ठंडा पड़ गया है जबकि अभी तो इन्हें सिरफ तीन-चार मेने ही बजनलाल जी और उनकी टीम को हुआ है जो अपरादी दोखे में है वो जान ले ये बजनलाल जी है अभी तो बजनलाल सरकार की गाड़ी चलनी शुरू हुई है अभी तो ट्रॉप गियर में आना बाकी है साथियों कि याद आ रही है हो सकता है आप पैसे बहुतों तो के खबर नहीं पहुंची होगी मिडिया का काम था ये बात पहुंचा है लेकिन नहीं पहुंचा ही होगी वो तस्वीर है कॉंग्रेस के शाषन वाले करना टका की कुछ दिन पहले वह एक छोटा दुकानदार उसको सिर्फ इसलिए बुरी तरह से पीटा गया लहू लुहान कर दिया गया क्योंकि वो अपनी दुकान में बैठे बैठे हन्मान 40 सुन रहा था ये कॉंग्रेस की करना टका की सरकार का काम देखिए अपनी छोटी सी दुकान में एक गरीब आदमी बक्ती भाव से प्रभू हनमान जी का स्मरन करते हुए हनमान 40 सुन रहा था उसको लहू लहान कर दिया गया आप कल पना कर सकते हैं कॉंग्रेस के राज में हनमान 40 सुनना भी गुना हो जाता है कॉंग्रेस के राज में अपनी आस्था का पालन करना भी मुश्किल हो जाता है और राजस्तान तो खोद इसका भुक्त भोगी रहा है अब शीदी शीदी बात है जब उनके पार्टी उनके सारे नेता प्रभु राम का मंदीर बने प्रभु राम का प्रान पतिश्चा का अउसर हो मंदीर के लोग जाके रूम रूम में आने के लिए निमंत्रन दे सम्मान पुरवक निमंत्रन दे और पब्लिक लिए उस निमंत्रन को ठुकरा दिया जाए तो उनके चेले चपाटे भी हनमान चालीसा करने वालों को पीटेंगे कि नहीं पीटेंगे भाईयो कुछ दिन पहले ही राम नौमी बीती है कॉंग्रेस के जाने के बाद पहली बार शांती से शोभायात्रा निकली है पूरे राजस्तान में वरना पहले और चुनाव की आपादापी गर्मी होने के बावजुद भी कॉंग्रेस ने तो और हमारे यहां तो सूरज की पहली किरन का स्वागत भी राम राम सा से होता है राम राम सा कोई किसी को मिले तो पहले मुल से निकलता है राम राम सा कॉंग्रेस ने तो राम राम सा कहने वाले राजस्तान में राम नौमी पर पतिबंद लगा दिया था और हमारे किरोडिलाल ऐसे हर मुद्दे पर लड़ाई लिड़ते थे कॉंग्रेस ने शोभा यात्रा पर पत्थर बाजी करने वालों को सरकारी सवरक्षन दिया था इसी कॉंग्रेस पार्टी ने तिस्टी करन के लिए मालपुरा, करोली, छबड़ा, टॉंक, जोदपुर को दंगों की आग में जौँक दिया था जौँक दिया तक नहीं जौँक दिया था कैसे लोगों को माप करोगे अब भाज़पार सरकार आने के बाद किसी की हिम्मत नहीं है के आपकी आस्था पर सवाल उठा दे अब आप चैन से हनमान 40 अभी गाएंगे और राम नौ में भी मनाएंगे ये भाजपा की गारंटी है कि साथियों कि अभी पर्सों जब मैं अजिस्टान आया था तो मेरा एक देड़ मिनिट का भाशन नबे सेकंड का भाशन और मैंने कुछ सत्य देश के सामने रखा और पूरी कॉंग्रेस और इंडी गड़बंद में ऐसी भगदण मची है ऐसी भगदण मची है मैंने सत्य रखा देश के सामने कॉंग्रेस आपकी संपत्ती छीन कर उनके खास लोगों को बाटने की गहरी साजी सरच कर बैठी है दो तिन दिन पहले मैंने कॉंग्रेस की इस बोटबेंक की राजनिती तुष्टी करण की राजनिती का परदा पास किया था इससे कॉंग्रेस वरुद को सिस्थिम में उनको इतनी मिर्ची लगी है इतनी मिर्ची लगी है कि वो हर तरफ गाली हां देने में तूट पड़े जो आए वो मोदी को गाली दे रहा है मैं कॉंग्रेस से जानना चाहता हूँ आकिर कॉंग्रेस सच्चाई से इतना डरती क्यों है कॉंग्रेस क्यों अपने नीतियों को ऐसे च्छपाने में लगी है जब आपने नीति बनाई है निरनल लिया है तो अब जब मोदी जी ने खुल करके राज रख दिया आपका हिडर एजंडा भारा गया तो अब कांप रहे हो अरे हिमबद है तो स्विकार करो हम आप से मुकाबला करने के लिए तयार है मैं ये बात देश को साब साब बताना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस वोट बैंक पॉलिटिक्स के दलदल में इतना धसी हुई है कि उसे बाबा साब के समिधान की भी परवा नहीं है और आपको पता होगा उन्होंने मैनिपेस्टों में तो लिखा है कि आपके संपत्ति का सर्वे करेंगे हमारी माताओं बेहनों के पास जो स्त्री धन होता है जो मंगल सुत्र होता है उसका सर्वे करेंगे और फिर उनके नेता ने तो बाशन में कहा एक्सरे किया जाएगा मतलब आपके घर में अगर बाजरे के अंदर डिब्बे में भी कुछ रखा है तो वो भी एक्सरे करके खोजा जाएगा दिवार में कहीं रखा है तो उसको भी एक्सरे करके खोजा जाएगा पूरा एक्सरे करने वारे की घोज़ड़ा की है और उनके नेता ने पब्लिक लिका है और फिर आपकी सारी संपती जरूरत से ज़्यादा जो भी होगा वो उनका कब्जा करेगी उनकी सरकार कहते हैं और फिर लोगों को बाढ़ देंगे अगर आपके पाद दो घर है यहां गाउं में घर है और बच्चों के लिए आपने जयपूर जोधपूर में आगरेका छोटा फ्लेट ले लिया है तो एक्षरे करेंगे कि फिर दो गर है एक वापिस दो सरकार को दे दो बताये आपको मंझूर है क्या ये मंझूर है क्या क्या अस्त्री धन पर हाट लगा सकते है क्या राजस्तान में से एक भी पंजा बचना नहीं चाहिए भाईयो अब देखें कॉंग्रेट पार्टी ने संभीदान के साथ बाबा साब अम्मेर करके दिये हुए संभीदान के साथ किस प्रकार थे खिलबाट करने की कोशिश की इस देश की में जब संभीदान बना तब धर्म के आधार पर आरक्षन का गोर विरोध हुआ था ताकि हमारे SC, ST, OBC समुधाय को सुरक्षा मिलती रहे लेकिन उन्होंने मनमोंची जीने बाशन किया था और उस सभा में मौझूद था मुक्मंत्री के नाते मुस्लिमों का देश के संसाधनों पर पहला हक है ये मनमोंची का बयान है और ये संयोग नहीं था और ये अकेला बयान नहीं था कॉंग्रेस पार्टी की सोच हमें सांसे तुष्टी करण की रही है बोट बैइक की राजनिती की रही है 2004 में जैसे ही कॉंग्रेस की केंद्रे में सरकार बनी उसके सबसे पहले किये गए कामों में था सबसे पहला काम था चुनाव जित्ते के बाद आंधर प्रदेश में SC, ST के रिजर्वेशन में से कमी करके मुसलमानों को रिजर्वेशन देने का प्रयास ये एक पाइलट प्रोजेक्ट था जिसे कॉंग्रेस पूरे देश में आजमाना चाहती थी 2004 से 2010 के बीच कॉंग्रेस ने चार बार आंधर प्रदेश में मुसलिम रिजर्वेशन लागू करने की कोशिश की लेकिन कानूनी अर्चनों की बज़र से सुप्रीम कोर्ड की जागरुकता के कारान वो अपने मन्सूबा जो लेके चले थे वो पूरे नहीं कर पाए 2011 में कॉंग्रेस ने इसे देश में लागू करने की कोशिश की SC, ST को और OBC को मिला हुआ अधिकार छीन करके बोट बेंक की राजलिती के लिए और उको देने का खेल किया कॉंग्रेस ने इतने प्रयास ये जानते भुजते किये कि ये सब सम्विधान की मूल बाउना के खिलाब था लेकिन कॉंग्रेस ने सब्विधान की परवान नहीं की बाबा साब आम बेड कर की परवान नहीं की जब करनाटका की बीजेपी सरकार ने जब हमें मोका मिला तो हमने पहला काम किया उन्होंने जो SC, ST से छीन करके मुस्लिम कोटा निकाला था उसको हमने खत्म कर दिया और दिन का हक था उनका हिक सुरचित रखा तो कॉंग्रेस पुरे देश में आग बबुला हो गई यह मोदी समध्ता का है अरे मोदी समिधान को समध्ता है मोदी समिधान को समर्फित है मोदी बाबा साब मेड करकी पूजा करने वाड़ा बेखती है साथ क्यों सच्चा यह है कि कॉंग्रेस और इंडी अलाइंस जब सत्ता में था तो यह लोग दलीतों और पिछणों के आरक्षन में सेंदमारी करके वोट बैंक पॉलिटिस के लिए उनकी खाज जमात को अलग से आरक्षन देना चाहते थे जबकि संविधान इसके बिलकुल खिलाफ है आरक्षन का जो हक बाबा साम ने दलीत पिछणों और आजिवास्यों को दिया कॉंग्रेस और इंडी अलाइंस वाले उसे मजभब के आधार पर मुसलमानों को देना चाहते थे मैं कॉंग्रेस को पूछना चाहता हूँ क्या कॉंग्रेस एलान करेगी कि संविधान में दलीतों पिछणों के आरक्षन को आधि वास्यों के आरक्षन को कम करके वो इसे मुसलमानों को नहीं बाटेंगे जराव देश की जनता को बादा करो कॉंग्रेस जहां भी आए आपको महले में आजाए आपके घर में मिलने आजाए जराव खड़े रख कर के पूछों करनाट का आंदर जैसे राज्यों में इनोंने आरक्षन को मजहर प्याधार पर माटने का केल क्यों शुरू किया था साथियों कॉंग्रेस की इन साजिसों के बीच मोदी आज आपको खुले मन से गारंटी दे रहा है दलीतों पिछडों राधिवास्चों का आरक्षन नखत्म होगा यह मोदी की गारंटी है आरक्षन नखत्म होगा और नहीं उसे दर्म के नाम पर बांटने दिया जाएगा यह मोदी की गारंटी है दोजार बीच में आरक्षन की सम्वेधानी समय सिमा खत्म हो रही थी और उस समय आपने मोदी को सेवा के लिए बिठाया हुआ था ये मोदी है जिसने दलीतों आदिवास्यों का आरक्षन और दस साल के लिए बढ़ा दिया था साथ क्यों कॉंग्रेस कभी भी विकास के मुद्दे पर चुनाव नहीं लड़ती कॉंग्रेस पार्टी ने इतने दसक दो तक आपको पीने के साफ पानी जैसी जरुद तक से बंचित रखा बीजेपी सरकार ने हर गर जल पहुंचाने के लिए जल जीवन मिशन शुरू किया लेकिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार ने उसमें भी हजारों करोड रुप्य का प्रशाचार कर दिया कॉंग्रेस ने राजस्तान के लिए सबसे जरूरी ई-र-सी-पी प्रोजेक को भी पास नहीं होने दिया ये बाजबास सरकार ने हमारे बजनलाल जी की महनत ने E.R.C.P. का बहुत बड़ा लाब टॉंग सवाई माधवपूर को मिलने वाला है इसका बड़ा लाब यहां के किसानों को होगा यहां सवाई माधवपूर टॉंग जिले में पी-म किसान सम्मान निदी के करीब ग्यारा सो करोड रुपे सीधे ट्रांसपर किये गए है राज़तान में गेहूं का समर्धन मुल्य भी बढ़ाया गया है साथियों कॉंग्रिस को आदुनिक इंफ्रासेक्टर के निर्मान से भी अलर्जी है यह बीजेपी है आज पूरे देश पे आदुनिक इंफ्रासेक्टर बना रही है देश का सबसे बड़ा दिल्ली मुंबई एक्ष्प्रेस बे सवाई मादुपूर से होकर के गुजर रहा है सरकार ने जैपूर सवाई मादुपूर रेलिवे लाइन के दोरी करण की मन्जूरी भी दे दी है हमने दोसा घंगापूर सिटी से जुड़ी हुई रेलिवे लाइन का दसकों से लंबित काम भी पुरा किया इस खेतरे में इलाज की बैतर सुविजाओं के लिए एक मेडिकल कॉलेज में में बना कर तयार हो रहा है साथियों चोविस के बीस चुनाओं में राजस्तान में ये मेरी आखरी सबाह है अब 26 एप्रिल को अगले चरण का मतदान है बीते दिनों मुझे राजस्तान के अलेगले खेत्रों में जाने का मौका मिला है अब कल शाम को दो साइद आपका प्रत्यारा भ्यान भी पूरा हो जाएगा ये मेरी आखरी सबाह है राजस्तान के मदी सभी खेत्रों के लिए मैं उनके आशिरवाद की कामना करता हूँ अधिकतम मतदान की कामना करता हूँ शादी ब्याहर के दीन है गर्मी भी बहुत है और ऐसे में हम राश्टर करता भी न भूले लोग तंत्र के हमारे दाइत्व को न भूले अधिकतम बोट करें ये मेरी आगरर हैगा आपने मुझे राजस्तान के यात्रव मैंने देखा है भरपूर आशिरवाद दिया है ये आपका याशिरवाद मेरी पूजी है आपके सपने मेरे अपने है विक्सीद भारत के सपने को पुरा करने के लिए मेरा भी हर पल हर ख्शन देश के लिए है इसलिए 24 बाइ 7 मैं 2047 के लिए काम कर रहा हूँ और भी ते 10 वर्सों में जो काम हुआ है वो तो एक केवल ट्रेलर है अगले 5 वर्सों में हमें देश को राजस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है मेरा अनुरोध है आप रिकॉर्ड संख्य में कमल के आगे का बटन दबाकर बाइस सुखवीर सी जोनपूरिया समेथ सभी बीजे प्यू उमेदवारों को साउसत में बेजे और यह हमारे जोनपूरिया जी सामान ने इनसान नहीं है मैं पार्लामेंट में उनको कहता रहता था कि यह जोनपूरिया नहीं यह तो जोनपूरिया है यह जान भर देते हैं जहां भी पहुंते हैं जान भर देते हैं ऐसे हमारे जोनपूरिया जी को और आपका एक एक भोट सीधा मोदी को जाने वाला है और मोदी आपके पास भोट मांगने आया है आपको एक और काम करना है करोगे करोगे गर-गर जाकर कहना मोधी जी आये थे हर परिवार के लोगों को मोधी जी ने प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगी है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की जो लोग अभी भी आ रहे हैं मैं पहले से उनकी क्षबा मांगता हूँ मुझे जल्दी जाना पड़ रहा है इसलिए मैं उनका इतिजार कर रहे हूँ यह सा सम्मव नहीं था फिर भी यह प्यार कम नहीं है जी इतना अबड़ा मैं लगातार देख रहा हूँ जुलूस आता ही चला जा रहा है मैं फिर से उनका शमा मांगता हूँ दिख आये हैं लेकिन पहुंच नहीं पाय यह सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ खोमा मांगता हूँ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहृत बहुत धन्यवाद तो पीम में जो हैं चुनावी जनसभा को सम्बोधित कर रहे थे विजय शंखनाद रैली के जरिये वो लोगों से मुखातिब हुए जहां एक तरफ उन्होंने सुखबीर सिंग जोनापूरिया की जम कर तारीव की सभा में और जनता को बताया कि किस तरीके से वो लगतार सुखबीर सिंग जोनापूरिया की चर्चा जो है वो करते रहते हैं तो नहीं दूसरी तरफ विपक्ष पर भी जम कर निशाना साधा बत पीम मूदी ने इससे पहले भी बताते चले जब वो राजर्श्थान आये थे तो कॉंग्रेस के मेनिफेस्टों को लेकर के तमाम तरीके के सवाल पूछे थे और सवालिया निशान खड़े किये थे कि आखिर किस तरीके से कॉंग्रेस ये दावा करती है कि वो संपत्ति को श्रीके के सब्से ख़द्ञा है को बताते है को करते हैasा तरीके को पासा प्यूदा तरीके मूदा है कार तरीके मूदा ख़दा करते हैं झाल झाल